दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे SKN Technical News के अंदर। मैं हूं आपका दोस्त संजय। तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि जो submersible मोटर होती है उसको बोरवेल कर बोरवेल के अंदर उतारते हैं, उससे पहले उसके कनेक्शन करते हैं, क्योंकि जो submersible मोटर होता है उससे दो केबल बाहर आती हैं। जो कोयल होती हैं, तीन कोयल, उसके छः सिरे होते हैं, उसमें दो केबल आती हैं तीन तीन वायर की। तो उसको हम एक केबल के लिए कनेक्शन करते हैं डेल्टा कनेक्शन। वो कैसे करते हैं, तो यहाँ पर देखिए इस तरह से आपको डेल्टा कनेक्शन बनाना है, यानी छः वायर होंगे तीन कलर के। इसके अंदर होगा आपका ब्लू होगा, येलो होगा और रेड होगा। तो इन तीनों कलर को आपको इस तरह से मिलाना है कि सेम कलर किसी के अंदर नहीं होना चाहिए। तो आप, मैं आपको दिखाता हूँ, ये जैसे बोरवेल की मोटर है और इससे दो केबल आ रहा है, तो इसके अंदर हमें कनेक्शन इस तरह से करना है। कनेक्शन करने के बाद जो मेन केबल होती है जो आपका स्टार्टर से बोरवेल के अंदर जाएगी, तो पहले दोनों केबल को जॉइंट कर लें। उसके अंदर तीन वायर होंगे, रेड, ब्लू और येलो, और दूसरी केबल का भी रेड, येलो, ब्लू। उनको सेम कलर नहीं मिलाना है। जो बोर मोटर की जो दो केबल हैं उनको डिफरेंट कलर में मिलाना है, यानी आपका रेड है तो येलो मिला दें और येलो है तो उसमें ब्लू मिला दें। तो इस तरह से एक भी कलर आपको सेम नहीं मिलाना है। उसके बाद क्या करना है कि जो केबल है ऊपर से आ रही है उसका एक जो सिरा है उसका और जो मोटर के जो तीन सिरे बने हैं दोनों केबल जॉइंट करने के बाद, उसको आप अच्छे से प्लास से, जो प्लायर होता है उससे अच्छे से टाइट करके उसके ऊपर आप देख सकते हैं इंसुलेशन टेप लगा दें। पहले आपको टेप लगाना है दो जॉइंट करने के बाद। इस तरह से आप देख सकते हैं वीडियो में टेप लगाने के बाद उसके ऊपर आपको जो इंसुलेशन रबर आता है, कच्चा रबर बोलते हैं उसको, इंसुलेशन वाटरप्रूफ रबर आता है, वो लगाना है। इसके दोनों तरफ जो आप देखेंगे कि टेपिंग होती है, ये दोनों तरफ से चिपकता है। तो इस तरह से जो कच्चा रबर आता है इंसुलेशन रबर, उसको आपको टेप लगाने के बाद वायर के ऊपर लगाना है और जहाँ तक आपका केबल ने आपको छीला है वहाँ तक इसको रबर को लगाना है। ये रबर आपका वाटरप्रूफ का काम करेगा क्योंकि इसको जॉइंट के अंदर पानी नहीं घुसने देगा। तो जब हम बोरवेल के अंदर मोटर डालते हैं तो उसकी दो सिरे निकले होते हैं। कोई कोई मैकेनिक होता है जो मोटर के अंदर ही डेल्टा कनेक्शन बना के एक केबल बाहर कर देता है, तो उसमें भी हमें जॉइंट तो करना ही होता है वाटरप्रूफ। तो जो अगर दो केबल निकल रहा है तो भी आप उसको डिफरेंट कलर मिला के उसके अंदर आप जॉइंट कर दें, और अगर सिंगल केबल है तो भी आप केबल का जॉइंट इस तरह से वाटरप्रूफ बना सकते हैं। कच्चा रबर लगाने के बाद उसके ऊपर वापस आपको टेपिंग करनी है एक वायर के ऊपर। तीनों वायर को इसी तरह से करना है और लास्ट में फिर पूरे केबल के ऊपर टेप लगा के, कच्चा रबर लगा के फिर टेपिंग करनी है। तो ये आपका बिल्कुल सॉलिड एक नंबर आपका इंसुलेशन हो जाएगा, इसके अंदर कभी भी पानी नहीं घुसेगा। बहुत सारे क्या करते हैं, तीनों वायर के ऊपर टेप लगा के, रबर लगा के फिर टेपिंग करके उसको ऐसे ही तीन तार खुला छोड़ देते हैं। तीनों वायर के ऊपर टेपिंग होने के बाद पूरी केबल को एक समान कर लें, सीध में टेढ़ा मेढ़ा वायर नहीं रखें और फिर उसके ऊपर वापस टेपिंग करें। टेपिंग करने के बाद रबर लगा के फिर उस पर टेपिंग मार दें। यानी आप तीन डबल बार उसके ऊपर टेपिंग करोगे तो जॉइंट इतना अच्छा और सॉलिड बनेगा कि कभी आपके जॉइंट के अंदर पानी नहीं घुसेगा। तो मैंने इसलिए ये वीडियो टेक्निकल के ऊपर डाला। मैं चाहता तो उसको एस्कोन एग्रो न्यूज़ के ऊपर भी डाल सकता, लेकिन वहाँ पर आपको अच्छे से समझ में नहीं आता। इसका फुल वीडियो मैंने इसलिए वापस दोबारा से बनाया है। एक तो आपको जॉइंट करना है, जॉइंट का कलर आपको याद रखना है। जो अगर मोटर से दो केबल निकल रहे हैं तो उसका डेल्टा कनेक्शन कैसे बनाएंगे। तो जैसे मोटर के अंदर से दो केबल आ रहे हैं आर वाई बी, तो उसके साथ में आपको बी आर वाई मिक्स करके डेल्टा बना के फिर इसको केबल को जॉइंट करके टेपिंग कर देना है। वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताइए और मिलिए नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, take care, all the best.